हेलो गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel JM GFX Studio में। तो आज इस वीडियो की शुरुआत हम करते हैं थोड़ा सा tools के बारे में जान के कि किस तरीके से यहाँ पे tools को एक तरीके से कैटेगराइज कर रखा है। तो सबसे पहले आप देखेंगे टॉप पे आपको मिलते हैं सिलेक्शन tools, उसके नीचे आपको मिलते हैं drawing tools and type tools, उसके नीचे आपको मिलते हैं कुछ मॉडिफिकेशन tools, ये देखिए, और साथ ही आपको मिलते हैं कुछ grid tools, colour tools, information tool, blend tools, symbol tools, chart tools, कुछ आर्ट बोर्ड से रिलेटेड tools, नेविगेशन tools, ये आपका मिलता है वेब से रिलेटेड स्लाइस tools, साथ ही आपको मिलते हैं कलर कंट्रोल tools, जिसमें आपको मिलता है fill colour, stroke colour, solid, gradient, no fill. उसके नीचे आप देखेंगे तो आपको मिलते हैं ड्राइंग मोड्स, ये देखिए थ्री मोड्स, ये तीनों के तीनों ड्राइंग मोड्स होते हैं। उसके नीचे आप देखेंगे तो ये आपको मिलता है चेंज स्क्रीन मोड। तो ये तो होते हैं आपके tools. चलिए आपको एक और तरीके से मैं थोड़ा tools के बारे में बताता हूँ। यहाँ पे मैं एक न्यू टूल बार ले रहा हूँ, इसको मैं कोई भी नाम दे देता हूँ, जैसे माई टूल बार। ओके, तो यहाँ पे जब मैं एडिट टूल बार के अंदर क्लिक करता हूँ, देखिए तो आपको यहाँ पे भी पता चल जाएगा कि ये tools किस तरीके से कैटेगराइज कर रखे हैं। देखिए सबसे पहले आपको मिलता है सिलेक्ट tools, ये सारे सिलेक्शन tools आते हैं। उसके नीचे आप देखेंगे तो आपको मिलता है ड्राइंग tools, ये देखिए ये सारे के सारे आपको मिलते हैं ड्राइंग tools. देखिए उसके नीचे आप जाएंगे तो आपको मिलता है टाइप tools, ये सारे टेक्स्ट से रिलेटेड tools होते हैं। उसके नीचे आप देखेंगे तो आपको मिलता है पेंटिंग से रिलेटेड tools, जिसको हम बोलते हैं पेंट tools, ये देखिए। उसके नीचे मिलता है आपको मॉडिफाई tools, जिसके थ्रू आप मॉडिफिकेशन कर सकते हो शेप्स के अंदर। और नीचे आप जाएंगे तो आपको मिलते हैं नेविगेशन tools.
थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पे ड्रैग करके लाता हूँ। देखिए, आप एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जिस भी टूल के नीचे एक छोटा सा एरो हेड आपको नज़र आ रहा होगा तो समझ लीजिए कि उसके अंदर कुछ और tools भी मौजूद है। ये देखिए, आप इन tools को भी बाहर निकाल सकते हैं। जस्ट आप यहाँ पे राइट हैंड साइड पे जो आपको एरो बटन नज़र आ रहा है, इस पे क्लिक कर दीजिए। ये देखिए, ये बाहर आ जाएंगे। तो आपको बार बार यहाँ पे क्लिक एंड होल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी तरीके से देखिए यहाँ पे जैसे टेक्स्ट आ गया, टेक्स्ट पे आप क्लिक करिए एंड होल्ड करके रखिए। देखिए आपको ये सारे tools नज़र आ जाएंगे। सिंपली क्लिक कर दीजिए तो ये बाहर tools आ जाएंगे आपके सारे के सारे। एक चीज़ और आपको मिलेगी यहाँ पे, देखिए हर एक टूल के साथ में देखिए यहाँ पे इसका, जैसे इसका नाम है सिलेक्शन टूल और इसका शॉर्टकट है वी। ये देखिए जैसे ये हो गया लेसो टूल, इसका शॉर्टकट है क्यू। तो ये तो था थोड़ा सा हमारा tools का ओवरव्यू। तो अब हम देखेंगे कि किस तरीके से हम फाइल को नेविगेट करेंगे। चलिए अब देखते हैं कि आप किस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट्स में नेविगेट करेंगे। नेविगेट मीन्स कि किस तरीके से आपको कोई पर्टिकुलर एरिया को जूम करके देखना है या किसी पर्टिकुलर एरिया पे आपको जाना है तो किस तरीके से आप यहाँ पे उसको नेविगेट करेंगे। सबसे पहले आपको मैं नेविगेशन के कुछ tools के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसमें होते हैं आपका zoom tool and hand tool. तो जूम टूल पे आप जब क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने एक टूल नज़र आ रहा है जिसमें एक लेंस है और उसके बीच में एक प्लस साइन है। और जब भी, भी आप इस टूल को लेके किसी भी एरिया पे क्लिक करेंगे तो वो एरिया बड़ा होता चलेगा। इसको बोलते हैं हम जूम इन। और अगर आपको वापस जूम आउट करना है तो ऑल्ट की प्रेस करके रखिए, ऑल्ट बटन को प्रेस करके रखिए कीबोर्ड पे और लेफ्ट माउस क्लिक करिए। ये देखिए ये हो गया जूम आउट। आप ऑल्ट बटन छोड़ देंगे तो वापस आप इसको जूम इन कर सकते हैं। आप नॉर्मली माउस के लेफ्ट बटन से जस्ट क्लिक करके रखिए, होल्ड करके रखिए, माउस को इधर उधर ड्रैग करिए। देखिए आप इसके थ्रू भी जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। देखिए ऊपर ले जाइए ड्रैग करके या नीचे ले जाइए, उस हिसाब से आपका ये जूम इन जूम आउट होता रहेगा। आपको लेफ्ट माउस बटन छोड़ना नहीं है, उसको प्रेस करके रखिए। ये देखिए अगर आप अपने डॉक्यूमेंट में साथ वाले एरिया भी देखना चाहते हैं तो आप देखिए ये टूल है आपका हैंड टूल, इस पर क्लिक करिए। ये देखिए आप फाइल को इधर उधर ग्रैब कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं फाइल को एक तरीके से और इसको इधर उधर मूव कर सकते हैं। देखिए आप बाकी के आर्ट वर्क को भी देख सकते हैं।
एक और शॉर्टकट आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप मान लो सिलेक्शन टूल पे है, ऑल्ट प्रेस करके रखिए और अपने स्क्रॉल बटन को ऊपर नीचे करिए। देखिए आपका कर्सर जहाँ होगा उस एरिया को वो जूम करके दिखा देगा। मान लो मैं इधर रहता हूँ, देखिए अब ये पर्टिकुलर एरिया ही जूम होएगा। आप स्क्रॉल करिए ऊपर नीचे, उस हिसाब से छोटा बड़ा होएगा। मान लो मैंने इस एरिया को ऐसे जूम कर लिया, अब मैं इसकी आईज़ को देखना चाहता हूँ। ठीक है, मैं ऑल्ट बटन को छोड़ता हूँ कीबोर्ड पे और अब मैं स्पेस बार को प्रेस करता हूँ। देखिए आपका हैंड टूल एक्टिवेट हो चुका है और आप लेफ्ट माउस बटन को प्रेस करिए एंड ड्रैग करिए। ये देखिए लेफ्ट माउस बटन को प्रेस करके रखिए और ड्रैग करिए इधर उधर। ये देखिए आप पर्टिकुलर दूसरे एरिया पे भी जा सकते हैं। आपको एक शॉर्टकट और बता रहा हूँ, control plus and control minus. Control minus होएगा आपका जूम आउट के लिए and control plus zoom in के लिए। ये देखिए आप स्पेस बार प्रेस करिए, इधर उधर ला सकते हैं अपने आर्टबोर्ड को ड्रैग करके। आपको इन दो tools का एक और काम बताता हूँ। मान लो मैंने इसको बहुत छोटा कर दिया है, जूम आउट कर दिया है। जब मैं हैंड टूल को डबल क्लिक करता हूँ तो देखिए आपका जो आर्टवर्क है, आर्टबोर्ड जो है आपका, वो फिट टू स्क्रीन हो जाएगा। मीन्स वो देखिए स्क्रीन का साइज ले लेगा। देखिए अभी तो फ़िलहाल इसका जो विड्थ है उसने उसको ले लिया यहाँ से यहाँ तक एरिया को। और अगर मैं जूम टूल को डबल क्लिक करता हूँ, पहले तो एक चीज़ देख लीजिए कि इसका जो अभी जूम लेवल है वो है 165 पॉइंट कुछ। तो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ डबल क्लिक, तो देखिए ये 100% पे हो जाएगा जूम। मीन्स जो एक्चुअल साइज है फाइल का उस डायमेंशन पे ये आ जाएगा। देखिए मैं यहाँ से मान लो 600 कर देता हूँ और जब मैं जूम टूल पे डबल क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली 100% हो जाएगा। एक पैनल और मैं बताने जा रहा हूँ, विंडो पे आप जाएंगे तो आपको मिलता है एक नेविगेटर। नेविगेटर पे क्लिक करेंगे और जैसे मैं यहाँ पे इसको जूम कर लेता हूँ 600, ये देखिए आपको एक यहाँ पे रेक्टेंगल एरिया नज़र आ रहा होगा, रेक्टेंगल शेप नज़र आ रही होगी। ये एक तरीके से वो एरिया है जो आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा। मैं इसको होल्ड करके, ड्रैग करके, होल्ड करके इधर उधर एरिया को देख भी सकता हूँ। ये देखिए, ये नेविगेटर का काम होता है। आपको एक ऑप्शन और बता रहा हूँ, आप एडिट में जाएंगे, Preferences में आप जनरल पे जाइए तो आपको एक ऑप्शन मिलता है जूम विद माउस व्हील। अगर मैं इसको क्लिक कर देता हूँ और ओके करता हूँ तो मेरे को कीबोर्ड पे ऑल्ट बटन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने माउस व्हील को ही ऊपर नीचे करेंगे, देखिए ये तब भी, भी जूम इन जूम आउट करेगा। अभी तो फ़िलहाल मैं इसको ऑफ करता हूँ। एक ऑप्शन और मैं आपको दिखा रहा हूँ, यूज़र इंटरफेस। और आप यूज़र इंटरफेस के थ्रू अपने इंटरफेस को डार्क या लाइट कर सकते हैं। आजकल ट्रेंड में आ रहा है डार्क थीम, तो आप यहाँ से डार्क थीम को सिलेक्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको मीडियम डार्क पे ही रखता हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस का अपडेट आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलता रहे। धन्यवाद।